नमस्कार दोस्तों, निर्माण IAS में आपका स्वागत है। आज हम लोग चर्चा करेंगे पर्यावरण संरक्षण और भारत सरकार के द्वारा आरंभ किए गए लाइफ मिशन के बारे में। गांधी जी ने कभी कहा था कि प्रकृति के पास सबका पेट भरने के लिए पर्याप्त संसाधन है, लेकिन किसी की पेटी भरने के लिए कुछ भी नहीं है। प्रतिवर्ष 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है ताकि पर्यावरण के प्रति लोगों को जागरूक किया जा सके, क्योंकि हमें जीने के लिए सभी आवश्यक चीजें पर्यावरण से ही मिलती हैं। इसीलिए यह जरूरी है कि हम पर्यावरण की रक्षा करें और इस धरती पर संतुलन बनाकर रखें। आज तीव्र औद्योगिकीकरण और उपभोक्तावादी संस्कृति के चलते हमने पर्यावरण और इस पृथ्वी को अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति का एक साधन मान लिया है और हमारी इसी सोच के चलते आज जलवायु परिवर्तन का व्यापक संकट खड़ा हो गया है। यूएनईपी के द्वारा जारी आंकड़ों में इस भयावहता की जानकारी प्राप्त होती है। रिपोर्ट के अनुसार यदि कार्बन उत्सर्जन की यही दर जारी रही तो अगले दो दशकों में पृथ्वी का तापमान डेढ़ डिग्री सेल्सियस तक बढ़ जाएगा और इस सदी के अंत तक पृथ्वी का तापमान लगभग 2.7 डिग्री सेल्सियस पहुंच जाएगा, जिसके चलते पूरा पारिस्थितिक तंत्र तबाह हो जाएगा। अतः आवश्यकता इस बात की है कि वर्ष 2030 तक ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को आधा कर दिया जाए और इसमें भी मीथेन के उत्सर्जन को कम करना सर्वाधिक आवश्यक है, क्योंकि यह कुल ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में 25% भागीदारी रखती है। आज जलवायु परिवर्तन के चलते एक तिहाई कृषि भूमि नष्ट हो चुकी है, 87% आर्द्र भूमियां नष्ट हो गई हैं। बाढ़, चक्रवात, सूखा के चलते पर्यावरण विस्थापितों की संख्या लगातार बढ़ रही है। आज दुनिया भर में 70 लाख लोग वायु प्रदूषण से अपनी जान गंवा रहे हैं। अतः आज आवश्यकता इस बात की है कि जलवायु परिवर्तन के खिलाफ सामूहिक लड़ाई लड़ी जाए। पर्यावरण की इन्हीं चुनौतियों को देखते हुए वर्ष 1972 में संयुक्त राष्ट्र संघ ने स्टॉकहोम में विश्व भर के देशों का पहला पर्यावरण सम्मेलन आयोजित किया था। इसमें 119 देशों ने भाग लिया। इसी सम्मेलन में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम अर्थात यूएनईपी का जन्म हुआ तथा हर साल 5 जून को पर्यावरण दिवस आयोजित करके नागरिकों को प्रदूषण की समस्या से अवगत कराने का निश्चय किया गया। विश्व पर्यावरण दिवस को हर साल नए थीम के साथ मनाया जाता है। इस वर्ष विश्व पर्यावरण दिवस 2022 की थीम है ओनली वन अर्थ, अर्थात केवल एक पृथ्वी।
भारत लगातार पर्यावरण संरक्षण की बात करता रहा है। पर्यावरण असंतुलन और जलवायु परिवर्तन में सर्वाधिक हिस्सेदारी विकसित देशों की है, जिनके द्वारा सभी मूल्यों को ताक पर रखकर विकास किया गया। आज भी वैश्विक कार्बन उत्सर्जन में विकसित देशों की भागीदारी चार टन प्रति व्यक्ति है, वहीं भारत की हिस्सेदारी 0.5 टन प्रति व्यक्ति है। इसके बावजूद भारत लगातार पर्यावरण संरक्षण में सबसे अग्रणी भूमिका निभा रहा है। भारत के द्वारा विश्व सोलर अलायंस का गठन स्वच्छ ऊर्जा के लिए ही किया गया। भारत के द्वारा वर्ष 2070 तक नेट कार्बन उत्सर्जन के लक्ष्य की भी घोषणा की गई है। भारत के द्वारा पेट्रोलियम उत्पादों में 10% एथेनॉल मिश्रण के लक्ष्य को पूरा कर लिया गया है और भविष्य में पेट्रोलियम पदार्थों पर निर्भरता घटाने की कोशिश की जा रही है। सरकार के द्वारा पर्यावरण संरक्षण को ध्यान में रखते हुए ही इलेक्ट्रॉनिक वाहनों को लगातार प्रोत्साहन दिया जा रहा है। भारत सरकार के द्वारा अमृत सरोवर के निर्माण का बड़ा निर्णय इसलिए लिया गया ताकि जल स्रोतों के विकास के साथ प्राकृतिक सरोवरों व तालाबों का संरक्षण किया जा सके। भारत के द्वारा पर्यावरण दिवस के अवसर पर लाइफ मिशन का आरंभ किया गया है, जिसका उद्देश्य पर्यावरण अनुकूल जीवन शैली को अपनाना है, क्योंकि पर्यावरण संरक्षण केवल सरकारी प्रयासों से नहीं किया जा सकता है। इसके लिए आवश्यक है कि आम लोग पर्यावरण अनुकूल जीवन शैली अपनाएं। इस लाइफ का विचार प्रधानमंत्री के द्वारा ग्लासगो में 1921 में हुए कॉप 26 सम्मेलन में रखा गया था, जिसके अंतर्गत लोगों के बीच यह जागरूकता पैदा की जाए कि वे पर्यावरण अनुकूल जीवन शैली अपनाएं। इस टॉपिक में इतना ही, धन्यवाद।